नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel being a best teacher पे। दोस्तों, BIHAR UNIVERSITY में B.Ed 1st year और 2nd year में कितने सब्जेक्ट्स होते हैं और ये जो सब्जेक्ट्स होते हैं इनको आप कहाँ से कैसे पढ़ें, कौन सी बुक्स लें, कौन सा स्टडी मटेरियल रेफ़र करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से रहेंगे, प्रैक्टिकल्स कितने हैं, कितनी फाइलें बनानी होती हैं, सब कुछ आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से निवेदन रहेगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। अभी मैं जो ये Syllabus मैंने ओपन किया है ये है Patliputra University का। बिहार के अंदर जो है देखिए एक ही Syllabus चलता है, सभी यूनिवर्सिटीज़ का सेम Syllabus है, ठीक है। तो ये सभी आपकी बिहार में कोई भी यूनिवर्सिटी है तो उसका Syllabus ये रहने वाला है। पहले हम देख लेते हैं कौन-कौन से जो है आपके, अ, सब्जेक्ट्स रहते हैं। तो देखिए फर्स्ट ईयर में पहला सब्जेक्ट है चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप, दूसरा है कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड Education, तीसरा है लर्निंग एंड टीचिंग, चौथा है लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम, पांचवा अंडरस्टैंडिंग डिसिप्लिन्स एंड सब्जेक्ट्स, फिर gender school and society in Education, फिर pedagogy of a school subject. यहाँ पे पेडागॉजी का मतलब है टीचिंग सब्जेक्ट, जिसके कल को आप टीचर बन सकते हैं, ठीक है। एक सब्जेक्ट आपका फर्स्ट ईयर में रहता है और दूसरा सेकंड ईयर में। टोटल B.Ed में दो टीचिंग सब्जेक्ट्स आपको सेलेक्ट करने होते हैं। ये टीचिंग सब्जेक्ट जो आपने इससे पहले ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन जो भी किया है उसके बेसिस पे रहते हैं। जैसे कि अगर आपने बीए किया है, ठीक है, अगर बीए के अंदर आपने, अ, सब्जेक्ट पढ़ा है, इंग्लिश पढ़ा है, हिस्ट्री पढ़ा है, पॉल साइंस पढ़ा है, तो आप यहाँ पे सब्जेक्ट्स लेंगे एसएसटी, सोशल साइंस, ठीक है, और इंग्लिश। टीचिंग सब्जेक्ट्स आपके B.Ed के अंदर हो जाएंगे। जैसे कि अगर आपने बीएससी किया है तो आप जो है फिजिकल साइंस या मैथ्स ले सकते हैं, या फिजिकल साइंस और बायोलॉजी, बायोलॉजिकल साइंस ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका कॉम्बिनेशन होता है। अगर नहीं पता पेडागॉजी सब्जेक्ट किस प्रकार से सेलेक्ट करने हैं, वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, मैं वहाँ पे आपको ज़रूर इसके बारे में बता दूंगी। अपने ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट्स लिख देना कौन से थे, ठीक है। तो ये आपके यहाँ पे सात सब्जेक्ट रहते हैं B.Ed 1st year के अंदर, ठीक है। इसके अलावा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स अब आपके हैं reading and reflecting on text, then drama and art in Education, then critical understanding of ICT. ये आपके तीन यहाँ पे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं, ईपीसी की फाइल्स हैं जो आपको बनानी होती हैं, ठीक है।
ओके, चलिए अब देखते हैं आगे सेकेंड ईयर में। सेकेंड ईयर में आपका पहला सब्जेक्ट अगेन दूसरा जो पेडागॉजी सब्जेक्ट आपने सेलेक्ट किया है वो रहेगा knowledge and curriculum, assessment for learning, creating an inclusive school और एक ऑप्शनल सब्जेक्ट आपका रहता है। अब ये ऑप्शनल सब्जेक्ट ये चॉइस है, पहला है health physical and yoga education जो अधिकतर स्टूडेंट्स के पास होता है, या आप पीस Education भी रख सकते हो, या एक तीसरा सब्जेक्ट जो हेल्थ के बाद सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास होता है वो है गाइडेंस एंड काउंसलिंग। मेरी एडवाइस आपको रहेगी गाइडेंस एंड काउंसलिंग सब्जेक्ट लीजिएगा या दूसरा subject health physical and yoga education लीजिएगा। ये दो आपको आगे आपके गवर्नमेंट जॉब प्रिपरेशन में भी जो है इनका सिलेबस रहता है, साथ में ये आगे आपके बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं, ठीक है। पीस Education को अवॉइड करिएगा कि आप इसको ना लें, अगर इंटरेस्टेड है इस सब्जेक्ट में तो एक अलग बात है, ठीक है। और साथ में ईपीसी की फाइल बनती है आपकी अंडरस्टैंडिंग द सेल्फ की, और साथ में स्कूल इंटर्नशिप की भी फाइल आपको बनानी होती है जिसमें प्रॉपरली आपकी लेसन प्लान फाइल बनती है दोनों सब्जेक्ट्स की, पेडागॉजी वन और पेडागॉजी टू की, ठीक है। तो ये सब्जेक्ट्स आपके रहते हैं। अब बात करें बुक्स की या स्टडी मटेरियल की, दो स्टडी मटेरियल हैं, बुक्स ले सकते हो या नोट्स ले सकते हो। देखिए बुक्स आपको इजीली मार्केट में मिल जाएंगी, जो सभी स्टूडेंट्स लेते हैं वो बुक्स आप, आप ले सकते हो। नोट्स जो हैं हमने BIHAR UNIVERSITY के प्रिपेयर किए हुए हैं, और साथ में उसमें आपकी बिहार के अंदर जो भी यूनिवर्सिटी है उसी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, ठीक है। हर यूनिवर्सिटी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस अलग हैं, तो उसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। साथ में ये बुकलेट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की नोट्स के साथ आपको फ्री मिलेगी, तो आप नोट्स ले सकते हैं जो कि बाय कोरियर डिलीवरी होती है। 199 पर सब्जेक्ट के नोट्स हैं, ठीक है। और कैसे मिलते हैं इनकी मतलब प्रॉपर कॉपी होगी, ठीक है, और बाइंडिंग वो हो रखे होंगे, ठीक है, मतलब प्रिंट आउट और उनकी बाइंडिंग हो रखी होती है, और फिर वो आपको जो है कोरियर कराए जाते हैं आपके गिवन पोस्टल एड्रेस पे। तो नोट्स आप हमारे पास से ऑर्डर कर सकते हो, इंग्लिश हिंदी मीडियम दोनों में अवेलेबल है और बहुत ईजी लैंग्वेज में है। आप एक बार रीड करोगे पूरा टॉपिक आपको समझ आ जाएगा। साथ में अगर आपको BIHAR UNIVERSITY का देखिए Classes की नीड है, ठीक है, आप समझना चाहते हो पूरा B.Ed अच्छे से करके, तो Classes भी हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे चल रही है।
आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, फर्स्ट ईयर है तो फर्स्ट ईयर की और सेकंड ईयर है तो सेकंड ईयर की Classes को ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक गिवन है, ठीक है। तो ये रहा। एंड बाकी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स वगैरह चैनल पे मैं अपलोड करती रहती हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको जो है वहाँ से चैनल से नोटिफिकेशंस मिलते रहे। जो भी क्वेश्चन पेपर्स या नोटिफिकेशन हम BIHAR UNIVERSITY के रिगार्डिंग अपलोड करते हैं तो आप वहाँ पे जो है हमें ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों। कोई और डाउट हो BIHAR UNIVERSITY से रिलेटेड या कोई क्वेरी आपकी हो तो comment section is always open, comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद, जय हिंद। ध्यान रखिए अपना, ध्यान रखिए सभी अपनों का।